अस्सलाम वालेकुम, welcome to schooling street. आज आप इस वीडियो में सीखेंगे कि Windows 10 में लॉक स्क्रीन की सेटिंग्स कैसे करते हैं। चलें शुरू करते हैं। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको न्यू वीडियोस की अपडेट्स आती रहें। सबसे पहले आपने विंडोज़ स्टार्ट बटन को प्रेस करना है। यहाँ से आप सेटिंग्स पे क्लिक करोगे। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आप पर्सनलाइजेशन पे सेलेक्ट करोगे। यहाँ से आपके पास ऑप्शन आ जाएगा थीम का, बैकग्राउंड का। यहाँ से आप लॉक स्क्रीन सेलेक्ट करोगे। लॉक स्क्रीन सेटिंग करने क्लिक करने के बाद आपके पास ऑप्शन आ जाएगा preview, background, choose apps, show lock screen background picture on sign in screen. One by one सबको देखते हैं। नंबर वन, विंडोज़ स्पॉटलाइट। मतलब ये कि अगर आपका लैपटॉप लॉक है तो आपको बैकग्राउंड पे इमेज कौन सी चाहिए, इसको आप सेलेक्ट करो और यहाँ से आप इसको चेंज कर सकते हो विद पिक्चर, स्लाइड शो और विंडोज़ स्पॉटलाइट, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट है। अगर मैं स्लाइड शो करता हूँ तो यहाँ से आप कोई भी पिक्चर फोल्डर सेलेक्ट कर सकते हो जो कि आप बैकग्राउंड पे लगाना चाहते हो। वो आपके सिस्टम में से कोई भी हो सकता है। इसके अलावा आप विंडोज़ स्पॉटलाइट या फिर पिक्चर कर सकते हो। जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है choose an one app to show detailed status on lock screen. मतलब ये कि आपकी लॉक स्क्रीन पे अगर कोई नोटिफिकेशन शो हो वो तो, तो वो कौन सी ऐप हो जिसका नोटिफिकेशन शो हो। जैसे कि हमारे मोबाइल फ़ोन्स पे लॉक स्क्रीन पे कुछ नोटिफिकेशन शो होते हैं जिनको हम इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं। सेम इसी तरह आप Windows 10 में इनेबल और डिसेबल कर सकते हो डिफरेंट नोटिफिकेशन को। सपोज़ मैं चाहता हूँ कि मेरे पास कोई एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन शो हो तो मैं यहाँ से प्लस साइन पे क्लिक करूँगा, यहाँ से वो एप्लीकेशन सेलेक्ट करूँगा जो कि मैं चाहता हूँ जिसका नोटिफिकेशन लॉक स्क्रीन पे शो हो। फॉर एग्जांपल कैलेंडर।
अब कैलेंडर के जो भी आप नोटिफिकेशंस होंगे वो मेरे lock screen पे शो हो जाएंगे। इसके बाद आप कोई दूसरी भी ऐप या डिफरेंट ऐप्स चूज़ कर सकते हो। उसके लिए आपको प्लस साइन पे क्लिक करना होगा। यहाँ से आप कोई भी ऐप सेलेक्ट कर सकते हो। सेकंड प्लस साइन, यहाँ से for example messaging, third mail, fourth number मैं सेलेक्ट करता हूँ वेदर। तो इन सब एप्लीकेशंस की नोटिफिकेशन मुझे lock screen पे नज़र आएंगे। हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है show lock screen background picture on sign in screen. In case आपका लैपटॉप लॉक है और आप साइन इन करने के लिए कोई भी बटन प्रेस करते हो तो आपके पास साइन इन स्क्रीन आ जाती है। उस साइन इन स्क्रीन पे अगर आप चाहते हो कि बैकग्राउंड पे आपकी पिक लगी रहे जो कि आपका बैकग्राउंड इमेज है, तो आप इसको इनेबल कर दो। अगर आप चाहते हो कि कोई सॉलिड कलर आ जाए तो आप इसको डिसेबल कर दो, वो पिक्चर गायब हो जाएगी और आपका साइन इन ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट जो है हमारे पास वो है कॉर्टाना lock screen settings. सपोज आप चाहते हो कि कॉर्टाना आपकी आवाज़ सुने और आपको रिप्लाई करे ऑन lock screen, तो आप इसको इनेबल या डिसेबल यहाँ से कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं कॉर्टाना lock screen पर सेटिंग क्लिक करता हूँ, यहाँ से आप देख सकते हैं लेट कॉर्टाना रिस्पॉन्ड है कॉर्टाना, इसको आप इनेबल और डिसेबल कर सकते हो। तो आपको कॉर्टाना सुनाई देगा या आपके आवाज़ का रिस्पॉन्स देगा जब आपकी स्क्रीन लॉक होगी। तो जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो कीबोर्ड शॉर्टकट का है। Let Cortana listen for my commands when I press the Windows logo key plus C, तो इसको भी आप इनेबल और डिसेबल कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन है lock screen, use Cortana even when my device is lock. ये वही सेम थिंग है जो कि हमने फर्स्ट नंबर पे देखी है, let Cortana respond to hey Cortana, यानी कि आपकी lock screen पे आपको कॉर्टाना रिप्लाई करे तो उसको आप इनेबल और डिसेबल यहाँ से कर सकते हो। जो सबसे लास्ट पे है वो है let Cortana access my calendar, email, messaging and power data when my device is locked. तो यहाँ से आप कॉर्टाना को एक्सेस दे सकते हो अपने डिफरेंट ऐप्स की, जिससे वो डिफरेंट चीज़ों को, डिफरेंट एप्लीकेशन को, नोटिफिकेशन को यूज़ कर सकती है। तो यहाँ से आप डिफरेंट सेटिंग्स कर सकते हो। अगर हम बैक जाएं तो हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है स्क्रीन टाइम आउट सेटिंग्स।
यहाँ से आप देख सकते हैं on battery power turn off after, मतलब कि आप पावर जो है पावर एंड स्लीप को यहाँ से मैनेज कर सकते हो। अगर आप यहाँ से जस्ट ये दो चीज़ें मैनेज करना चाहो तो कर सकते हो। इसके अलावा जो इसकी सेटिंग्स हैं वो हैं बैटरी में पावर ऑप्शंस में। आप बैटरी पे राइट क्लिक करो, यहाँ से आप पावर ऑप्शन में जाओ तो आपके पास यहाँ पे कंप्लीट डिटेल शो हो जाएगी। यहाँ से आप कोई भी सेटिंग्स कर सकते हो। Choose what power buttons do, तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आप पावर बटन प्रेस करो तो क्या हो। For example when I power press the power button hibernate, when I press the sleep button on battery or on plugged in तो स्लीप हो, when I close the lid do nothing. इसी तरह आप नेक्स्ट डिस्प्ले को चेंज कर सकते हो। Turn off display after 2 hours on battery, also after 2 hours on plugged in. इसी तरह आप computer टू स्लीप पे टाइमिंग चेंज कर सकते हो। तो यहाँ से भी आप सेम वही सेटिंग्स कर सकते हो। जो हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है वो है स्क्रीन सेवर सेटिंग्स का। तो यहाँ से आप कोई भी स्क्रीन सेवर को अप्लाई कर सकते हो ऑन योर lock screen और after few seconds और when you want. You can select multiple minutes, seconds or anything else. You can choose any screensaver from the list below. तो यहाँ से आप स्क्रीन सेवर की सेटिंग्स भी कर सकते हो। तो ये था हमारा lock screen के मुतल्लिक। इससे आप lock screen की Windows 10 में सेटिंग्स कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much for watching. Please subscribe this channel for future videos. अल्लाह हाफिज़।